देखिए, हम शुरू किए थे आपका आर्डर सेवन प्लेंट या वाद पत्र। कल बताया गया था अच्छा क्वेश्चन आपका कि जो प्लेंट या वाद पत्र में अंतर्विष्ट की जाने वाली विशिष्टियाँ, यानी कि वाद पत्र के अंदर क्या क्या लिखा जाएगा, इसके बारे में प्रावधान आर्डर सेवन के रूल वन में किया गया है। और मैं बताया था कि इस पर कोरिलेट करके जितना कल बताया गया था, एक बार यूपीजे में तीन क्वेश्चन आया है, दो क्वेश्चन सीआरपीसी में और एक क्वेश्चन सीपीसी में, कल मैं बताया भी था। इसके बाद आपका बताया गया कि धन आदेश सात नियम दो, धन के बाद में रकम लिखिए आपका। इसके बाद आपका आदेश सात नियम छः, परिसीमा या वित्त से छूट का आधार, तो स्पष्ट लिखिए कि डिले का कारण बताइए और ये बताइए कि इस कानून के तहत हमें क्या है, छूट है कि अगर हम इतने समय तक नहीं आए तो इसके बाद भी मुकदमा दायर। और उदाहरण भी बताया गया था माइनर का और पागल का। तो अगर कोई व्यक्ति पागल है तो सही हो जाएगा। तो कल बताया गया था कितना और समय कानून लिमिटेशन एक्ट देता है, तीन साल। इसके बाद आ जाइए आपका आदेश आपका सेवन नियम सेवन, अनुतोष का विनिर्दिष्ट रूप से कथन किया जाना, कल मैं बता चुका हूँ और इशारे में मैं जोड़कर बताया था कि जो मांगना हो एक ही बार क्या करिए, मांग लीजिए। इसके बाद आपका आदेश सेवन रूल एट, पृथक आधारों पर आधारित अनुतोष, इसको देखिए। जहां वादी कई सुभिन्न दावों या वाद हेतुकों के बारे में पृथक और सुभिन्न आधारों पर आधारित है, अनुतोष चाहता है, वहां वे जहां तक हो सकें पृथकता और सुभिन्न कथित किए जाएंगे। यानी कि अलग अलग आधार दिखाया है और अलग अलग आधारों पर अलग अलग डिमांड की मांग किया है, तो सभी आधार अलग अलग लिखे और सभी मांगों को एक में ही लिख दे कि अलग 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 अलग, सामान्य नियम है। इसके बाद आइए आपका आदेश सात नियम नौ देखा जाए, वाद पत्र ग्रहण करने पर प्रक्रिया, यानी कि जब न्यायालय प्लेंट को एक्सेप्ट कर लेता है, स्वीकार कर लेता है, उसके बाद से क्या प्रोसीजर अपनाया जा अपनाया जाएगा, क्या प्रक्रिया अपनाई जाएगी, आदेश सात के नियम नौ में दिया गया है। देखिए बेरक हल्का सही है। जहां न्यायालय यह आदेश देता है कि समन की तामील प्रतिवादियों पर आदेश पाँच के नियम नौ में उपबंधित रीत से किया जाए। वहाँ वह वादी को निर्देश देगा कि वह वाद पत्र की सादा कागज पर उतनी प्रतियां जितने की प्रतिवादी हैं, ऐसे आदेश के दिन के सात दिन के भीतर प्रतिवादियों पर समन की तामील के लिए अपेक्षित शुल्क सहित उपस्थित करे। अंडरलाइन करिए, सेवन डेज पूछा गया है प्री में। क्वेश्चन का मॉडल देखिए, उसको अंडरलाइन करिए ब्रैकेट में, कितने दिन के अंदर। देखिए अगर ए मुकदमा करता है और तो पहला नियम ये जानिए कि धारा 26 और आपका सेक्शन 26 ये बताती है कि वाद पत्र कम से कम कितनी प्रतियों में होना चाहिए, दो। अभी अगला हम नियम बताएंगे आर्डर सेवन रूल इलेवन में कि अगर वाद पत्र कम से कम कितने कापी में न हो, दो कापी में, तो वाद पत्र रिजेक्ट हो जाएगा, नामंजूर कर दिया जाएगा, डिसमिस हो जाएगा। पहला नियम। इसके बाद दूसरा नियम याद रखना है कि जितने डिफेंडेंट हैं, जितने विपक्षी हैं, जितने प्रतिवादी हैं, क्योंकि सबको समन की सामान्यतः रिसीविंग करानी है और समन के साथ प्लेंट की एक कॉपी संलग्न होगी, अटैच होकर जाती है। अतः न्यायालय यह आदेशित करेगा कि जितने प्रतिवादी हैं उतने वाद पत्र की प्रतियां आप न्यायालय में सादे कागज पर क्या करिए, यानी कि फोटो स्टेट या लिख कर क्या करिए, जमा करिए। जिस दिन न्यायालय आर्डर दिया है वही समस्या आपकी आती है, उसके कितने दिन के अंदर इतनी प्रतियों को देना है, तो कितने दिन के अंदर, सेवन डेज। और वादी नहीं देता तो केवल प्रतियां ही नहीं बल्कि समन निकलेगा तो डाक द्वारा या कोरियर द्वारा जाए तो क्या लगेगा, पैसा। तो पैसा कौन देगा, वादी। आर्डर तैंतीस भी मैं पढ़ा चुका हूँ, सूट बाय इंडिजेंट पर्सन, अकिंचन द्वारा वाद या निर्धन द्वारा वाद। अगर कोई व्यक्ति निर्धन है, दावा करता है, तो क्या समन शुल्क तुरंत लिया जाएगा कि छोड़ा जाएगा? छोड़ा जाएगा। लेकिन बाद में जीते या हारे, हम हम क्या बताए हैं, वसूला जाएगा कि नहीं?
हर हाल में उससे क्या किया जाएगा, वसूला जाएगा। तो उसको छोड़ सकते हैं, उस माने उसको समन शुल्क से आपका कुछ छूट दे दी गई, लेकिन अन्य लोग तो को समन जारी करने में जो पैसा लगेगा वह वादी ही देगा। पैसा जमा करे और जितने प्रतिवादी हैं उतनी कापियां न्यायालय में वो दे, लेकिन न्यायालय द्वारा आदेशित किए जाने के कितने दिन के अंदर, सेवन डेज। उसको अंडरलाइन करिए, यही क्वेश्चन आपका प्री में गलती होता है, इसीलिए मैं बार बार कह रहा हूँ कि सीपीसी में पंद्रह क्वेश्चन आएगा, दस बारह भी कर ले जाइए तो बहुत है। क्यों? क्योंकि जो आर्डर के अंदर बातें दी गई हैं नियमों में, उसमें आपका दो तीन क्वेश्चन ऐसे आएंगे कि लाख पढ़िए वो कवर होना मुश्किल है। जैसे दिन आते हैं तो लास्ट में हम प्री के लिए अभी चलेगा ही एक बार और लास्ट में, तो जब चलेगा तो उस समय और आपका माने कुछ चीज़ें एकत्रित करवाई जाएंगी। अगला देखिए आपका आदेश सात का नियम दस। देखिए क्वेश्चन मेंस में कैसे बना है। क्वेश्चन देखिए आपका कैसे बना है कि वाद पत्र ग्रहण करने के बाद न्यायालय क्या प्रक्रिया अपनाता है। तो आदेश आपका सात नियम नौ में है। फिर आपका अब केवल नौ ही नहीं लिखना पड़ेगा, अब न्यायालय अपना जुरिडिक्शन भी देखेगा। अगर न्यायालय को अधिकारता है तो आगे कार्यक्रम चलेगा, नहीं अधिकारता है तो वाद पत्र रिटर्न भी किया जा सकता है। यानी कि आपका क्वेश्चन का मॉडल पहले बना लिया जाए। ये जे में मेंस में आ चुका है मॉडल। यदि किसी न्यायालय को वाद ग्रहण करने की शक्ति नहीं प्राप्त है तो क्या प्रक्रिया अपनाई जाएगी, पहला नियम। दूसरा क्वेश्चन बनता है कि यदि न्यायालय को अधिकारता नहीं है तो वह वाद पत्र को लौटा देता है वादी के, इसके बाद की प्रक्रिया बताइए। तो इसके लिए जो आपको पढ़ना है, आदेश सात का नियम दस भी पढ़ना है और आदेश सात का नियम दस ए भी पढ़ना पड़ेगा, दस बी भी, और इसको अपनी भाषा में लिखना है। जब भी आपका वाद पत्र का लौटाया जाना, रिटर्न किया जाना पढ़िए, एक सीआरपीसी की भी धारा यहाँ कोरिलेट करिए बेर एक्ट पर टू जीरो वन।
धारा 201 से कोरिलेट करके पढ़ा जाता है। पहले हम सीआरपीसी बताते हैं और तब सीपीसी में बैक होते हैं। अगर मजिस्ट्रेट के समक्ष परिवाद किया गया है, कंप्लेंट किया गया, इस्तिगासा किया गया, सीआरपीसी की धारा 201 है भाई, 201। एक बार कंसेप्ट वहां बनाइए। यदि मजिस्ट्रेट के समक्ष कंप्लेंट किया गया और मजिस्ट्रेट देखता है कि उस मामले में उसे जुरिडिक्शन नहीं है, यानी कि जांच का और विचारण का अधिकार उसको प्राप्त नहीं है, तो अगर आपका परिवाद लिखित में किया गया है तो क्या करेगा मजिस्ट्रेट? कार्यवाही करेगा कि परिवाद को परिवादी को रिटर्न कर देगा, रिटर्न कर देगा और कहेगा कि हमें अधिकारता नहीं है, आप सक्षम अधिकारता वाले मजिस्ट्रेट के पास जाकर परिवाद को क्या करिए, प्रस्तुत। और अगर परिवाद मौखिक किया गया है, क्योंकि ओरल भी हो सकता है, अगर कंप्लेंट ओरल किया गया है तो मौखिक ही कह देगा कि हमारी ये अधिकारता से बाहर है, आप सक्षम मजिस्ट्रेट के पास क्या करिए, जाइए। अब इसी को थोड़ा सिविल मामलों में जोड़िए। अगर किसी न्यायालय में वाद दायर किया गया और उस न्यायालय को लगता है कि इस मामले में मुझे जुरिडिक्शन या अधिकारता नहीं है, तो न्यायालय क्या कर सकता है? तो उसके पास दो विकल्प हैं। दोनों विकल्प कंसेप्ट में याद रखिए। वाद पत्र को वादी को लौटा दे और कह दे कि आप सक्षम न्यायालय में जाइए, पहला विकल्प। दूसरा विकल्प याद रखिएगा कि वाद पत्र को लौटाए न, वहीं से कॉम्पिटेंट कोर्ट में वह न्यायालय भेज दे। वहीं से कहाँ भेज दे? सक्षम न्यायालय में। वादी से कह दे कि उस न्यायालय में जाइए। अगर समन जारी हो गया है तो प्रतिवादी से भी कह दे कि उसी न्यायालय में जाइए, क्योंकि इस मामले में मुझे अधिकारता। यही बातें बेयर एक्ट में डिटेल में मिलेंगी और इन्हीं बातों को एक डेढ़ पेज में क्या करना है, लिखना है। लेकिन शुरुआती दौर में कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर रहे। फिर एक बार देखिए, हम बता रहे हैं दोबारा। अगर कोई वाद न्यायालय में दायर किया गया, न्यायालय को जुरिडिक्शन नहीं है, तो न्यायालय के पास दो विकल्प हैं। पहला विकल्प ये है कि वह वाद पत्र लौटा दे और दूसरा विकल्प ये है कि वह वाद पत्र को कहाँ भेज दे, कहाँ अंतरित कर दे, सक्षम न्यायालय में। लौटाए ना, बल्कि जो कॉम्पिटेंट कोर्ट है वहीं से वो क्या करे, भेज दे और कह दे वादी से कि जाकर वहाँ लड़िए, हमें अधिकारता।
यही बातें आपका दी गई हैं आदेश सात के नियम दस में। वाद पत्र का रिटर्न किया जाना, वाद पत्र जब रिटर्न हो जाता है उसके बाद की प्रक्रिया दी गई है आदेश सात के नियम दस ए में। अब देखिए लौटाया कब जाएगा, एकदम सेम चलेगा, कोई अंतर नहीं आएगा जो हमने कॉन्सेप्ट बताया। देखिए बेर आदेश सात नियम दस वाद पत्र का लौटाया जाना, तो नियम दस ए के उपबंधों के अधीन रहते हुए वाद पत्र के किसी भी प्रक्रम में उस न्यायालय में उपस्थित किए जाने के लिए लौटा दिया जाएगा जिसमें वाद दायर किया जाना चाहिए। तो वही तो मैं बता रहा हूँ कि मुकदमे के किसी भी स्टेज में यदि न्यायालय को लगता है कि हमें जुरिडिक्शन नहीं है तो वह वाद पत्र को पहला उपाय है लौटा सकेगा आपका कि जाइए अधिकारिता वाले न्यायालय में दायर करिए क्योंकि मुझे अधिकारिता नहीं है। लेकिन एक विकल्प और है जो पहला ही लिख दिया गया कि आदेश सात के नियम दस ए के उपबंधों के अधीन। तो आदेश सात का नियम टेन ए क्या है? तो वही है जो मैं दूसरा उपाय बताया कि लौटाए ना बल्कि वहीं से डायरेक्ट किसको भेज दे, सक्षम न्यायालय। ये कहाँ दिया गया सक्षम न्यायालय को भेजना? आदेश सेवन का रूल टेन ए। देखिए आपका स्पष्टीकरण देखिए, शंकाओं को दूर करने के लिए उसके द्वारा यह घोषित किया जाता है कि अपील या पुनरीक्षण न्यायालय वाद में पारित डिक्री को अपास्त करने के पश्चात इस उपनियम के अधीन वाद पत्र के लौटाए जाने का डायरेक्शन दे सकता है। इसका मतलब अब समझने का प्रयास करिए। अगर किसी न्यायालय को अधिकारिता नहीं थी, वह सुनवाई भी कर दिया, फैसला भी दे दिया, फैसला चूंकि अल्ट्रा वायरस था, अधिकारातीत था, यानी कि जुडिक्शन न होते हुए दिया गया, आप या तो अपील किए या रिवीजन में ऊपर के न्यायालय में गए। रिवीजन न्यायालय ने इस आधार पर फैसले या डिक्री को सेट असाइड रद्द कर दिया कि निचले न्यायालय को अधिकारिता नहीं थी। तो अपील या पुनरीक्षण न्यायालय निचले न्यायालय को ये डायरेक्शन भी दे सकता है कि आप वादी को वाद पत्र क्या करिए, रिटर्न कर दीजिए। क्यों डायरेक्शन दे सकता है? क्योंकि वादी पुनः सक्षम न्यायालय में अपना मुकदमा दायर करके क्या करे, लड़ सके। अब आप ये कहेंगे कि भाई लिमिटेशन का क्या होगा?
अब समस्या यही आएगी लिमिटेशन का कि 10 साल तक मुकदमा चला, फिर हाई कोर्ट में अपील मान लीजिए हुई, हाई कोर्ट ने ग्यारहवें साल फैसला दिया और ये माना कि निचले न्यायालय को अधिकारता। तो अगर वादी, नियम ये है लिमिटेशन एक्ट में कि किसी अधिकारिताहीन न्यायालय में अगर मुकदमा चलाता है और उसे सद्भावना पूर्वक विश्वास था कि इस न्यायालय को अधिकारता थी, तो जितने दिन तक मुकदमा चला है वह समय लिमिटेशन पीरियड में परिसीमा काल में गिना जाएगा कि छोड़ा जाएगा? हाँ, ऐसा ही बता रहे हैं, गिना नहीं जाएगा, जीरो हो जाएगा। ये माना जाएगा कि इतने <laughs> समय परिसीमा काल क्या रहा, रुका रहा कि चलता रहा। हाँ, बस यही कॉन्सेप्ट, यानी कि वह जीरो मान लिया जाएगा जितने दिन तक वह सच, लेकिन कार्यवाही अक्षम न्यायालय में कर रहा था, जानबूझकर कि न जानते हुए, सद्भावना में कि दुर्भावना में? सद्भावना में, दुर्भावना में नहीं। ये नियम याद रखिए। अब देखिए आगे, वाद पत्र के लौटाए जाने पर प्रक्रिया, ये भी पूछा गया, वाद पत्र का लौटाना जाना और प्रक्रिया। प्रक्रिया देखिए, न्यायाधीश वाद पत्र के लौटाए जाने पर उस उस पर उसके उपस्थित किए जाने की और लौटाए जाने की तारीख, उपस्थित करने वाले पक्षकार का नाम और उसके लौटाए जाने के कारणों का संक्षिप्त कथन पृष्ठांकित करेगा। यानी कि किस तारीख को मुकदमा हुआ था, किस तारीख को लौटाया गया, कौन मुकदमा किया था और क्यों मुकदमा इनको रिटर्न किया जा रहा है, ये चार बातें उस वाद पत्र पर कौन लिखेगा? न्यायाधीश। अब मान लीजिए कि दस एक तारीख को मुकदमा हुआ, तीस तारीख को लौटाया गया, तो ये जो समय बीच में है ये चलता रहेगा लिमिटेशन की गणना में कि रुका रहेगा? रुका रहेगा, क्योंकि ऐसे तो समय ही बीत जाएगा और वादी का हक क्या होगा, मार दिया जाएगा। तो यही आपका प्रक्रिया है। आदेश सात नियम दस, जहां वाद पत्र उसके लौटाए जाने के पश्चात फाइल किया जाता है, वहां न्यायालय में उपसंजात के लिए तारीख आपका कह सकते हैं कि नियत की जाएगी, ये छोड़ दीजिए। फिर आपका आदेश सात का नियम दस, समुचित न्यायालय को वाद अंतरित करने की अपील न्यायालय की शक्ति, यानी कि अपील न्यायालय ये कह सकता है कि इस मुकदमे को उचित न्यायालय में क्या किया जाए, अधिकारिता वाले न्यायालय में अंतरित किया जाए। ये भी थोड़ा कम पढ़ना है। अब जो आपको पढ़ना है वह पढ़ना है आपको आदेश सात का नियम इलेवन, ये क्वेश्चन आपका बनता है। यानी कि आदेश सात का नियम जो ग्यारह है, नियम इलेवन है, ये आपको अच्छे तरीके से पढ़ना है। इसमें आपका पहले कुछ कंसेप्ट बनाया जाए और तब आपका कह सकते हैं कि और बातें देखी जाए। आदेश सेवन रूल इलेवन में वाद पत्र का नामंजूर किया जाना, यानी कि प्लेंट को रिजेक्ट किए जाने की बात कही गई है। अब समस्या देखिए क्या क्या इसमें पूछा जाता है। जो ये वाद पत्र का नम, वाद पत्र को आपका रिजेक्ट किया जाता है तो वाद पत्र का नामंजूरन रिजेक्शन किस आर्डर के किस रूल में है, अस्सी परसेंट चांस है क्वेश्चन ये बनने का। तो आदेश सेवन रूल इलेवन। देखिए मेंस में क्या पूछा जाता है, उन आधारों का वर्णन करिए जिन आधारों पर कोई प्लेंट रिजेक्ट कर दिया जाता है, नामंजूर कर दिया जाता है। तो आदेश सात का नियम ग्यारह आपको क्या करना पड़ेगा, याद। इसके बाद आपका प्री में पूछा जाता है इंटरव्यू में, अगर वाद पत्र नामंजूर हो गया तो क्या ये डिक्री माना जाता है कि नहीं, यानी कि जो सीपीसी की धारा टू के उपधारा टू में डिक्री की परिभाषा, आज्ञप्ति की परिभाषा दी गई है, तो क्या वाद पत्र का नामंजूरन डिक्री माना जाएगा कि नहीं, माना जाएगा। और एक्चुअल डिक्री न कह के इसे डीम्ड डिक्री कहते हैं। क्यों डीम्ड कहते हैं? क्योंकि डिक्री के आवश्यकता तो नहीं मिलते, फिर भी ज़बरदस्ती से क्या मान लिया गया है, डिक्री। भाई डिक्री के एसेंशियल एलिमेंट के अभाव में कुछ आदेश को डिक्री मानना डीम्ड डिक्री, लेकिन डिक्री है भले उसका नाम क्या हो, डीम्ड हो। यानी कि आदेश सेवन का रूल इलेवन के तहत, अब देखिए समझाना थोड़ा वहाँ मुश्किल है आपका, नए लोगों को अब बहुत लंबा समय लग जाएगा, लेकिन एक लाइन नए लोग भाई तैयार रखें कि वाद पत्र का नाम मंजूरन डिक्री माना जाएगा। इतना तो कम से कम याद रखिए, आगे भले और कुछ ना। तो वाद पत्र का नाम मंजूरन का आधार देखिए, वाद पत्र निम्नलिखित दशाओं में नामंजूर किया जाएगा। अब वे दशाएं आपका छह दशाएं हैं, छह दशाएं रट कर जाना है। इसके अलावा भी कुछ दशा हम बताएंगे, लेकिन पहले तो कितनी दशाएं आपको पढ़नी है, सिक्स। देखिए, जहां वाद हेतु, जहां वाद पत्र से वाद हेतु प्रकट ही नहीं होता, तो कल ही हम बताए थे वाद हेतुक मतलब काज ऑफ एक्शन। तो अगर वादी ने प्लेंट दायर किया और उस प्लेंट को पूरा पढ़ा न्यायालय ने, लेकिन ये देखा कि कोई मामला ही नहीं बनता, कोई काज ऑफ एक्शन ही नहीं बनता, इसमें तो वाद का कोई कारण ही नहीं है, ये तो फर्जी लिख पढ़कर क्या हुआ है, आ गया है, इसके किसी राइट का वायलेशन नहीं हुआ। तो वाद पत्र अब क्या किया जाए भाई, रिजेक्ट कर दिया जाए। वाद पत्र क्या कर दिया जाए। एफआईआर का हमने उदाहरण अच्छा दिया था कि एक व्यक्ति अपनी व्यथा लिखवाया एफआईआर में और हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट ने देखा कि इस व्यथा के आधार पर तो कोई अपराध ही नहीं बनता, तो एफआईआर भी क्या कर दिया जाएगा, क्वैश, यानी कि एफआईआर भी क्या कर दिया जाएगा, रद्द। दूसरा देखिए, जहां दावाकृत अनुतोष का मूल्यांकन कम किया गया है और वादी मूल्यांकन को ठीक करने के लिए न्यायालय द्वारा अपेक्षित किए जाने पर उस समय के भीतर जो न्यायालय ने नियत किया है ऐसा करने में असफल रहा है। यानी कि दावाकृत अनुतोष को कम दिखाया गया है, न्यायालय ने कहा कि भाई कमी है, इसको पूरा करिए, हम इतना समय दे रहे हैं, अगर उस समय के अंदर आप उस कमी को पूरा नहीं किए तो आपका प्लेंट ही क्या हो जाएगा, रिजेक्ट। कल इसको आगे पढ़ाएंगे भाई।